आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में जब भी आप अपने मोबाइल फोन से वीडियो कॉल करते हैं तो वीडियो call karne पे फ़ोन की डिस्प्ले जो होती है ये ऑफ हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसकी सॉल्यूशन के लिए करना यह है कि सबसे पहले तो मोबाइल फोन का जो फाइल का ऐप होता है इसे ओपन करना है। फाइल के इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे आना है, इसमें आपको नीचे ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने 3 डॉट पे टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे की साइड ये स्टोरेज का ऑप्शन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको नीचे की साइड क्लियर कैच पे टैप करना है, तो ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको ना एक काम जरूर करना है कि मोबाइल फोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में जो कॉलिंग का ऐप होता है इसे उंगली से दबा के रखना है। आपका एक छोटा सा पेज आएगा, इस पेज में देखिए कोने में ना ये सर्कल के अंदर आई बटन बना हुआ है, इसे टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको नीचे की साइड स्टोरेज पे टैप करना है। इसमें आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, यहाँ पे टैप करना है। अब आपका इस वाले पेज में डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन का ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन में जो वीडियो call karne पर display off हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके मोबाइल फोन में जो वीडियो call karne पर display off हो जाती है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।